Yeah hi everyone, so welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे यूट्यूब चैनल MBA Pathshala में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज की वीडियो उन सभी लोगों के लिए होने वाली है जो बच्चे भी CAT 2025 को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को पता ही है, ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है www.mbapathshala.com। ये हमारा WhatsApp चैनल है, ये हमारा इंस्टाग्राम पेज है और हमारी एंड्रॉइड और iOS app आप इंस्टॉल कर सकते हो and these are our team contact number, ठीक है। इन सभी के लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि CAT 2025 की अगर मैं बात करूं तो करंटली हमारे पास ओवरऑल लगभग लगभग 400 डेज, ठीक है, मोटा मोटा लें तो हमारे पास लगभग 400 डेज है। तो इन 400 डेज को हमें कैसे प्लान करना है वो मैं थोड़ा आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। देखो यार, सिंपल सी बात है, जिन बच्चों का मैथ्स वीक रहता है, ठीक है, वो LRDI में सोच नहीं पाते हैं, या जिनका इंग्लिश वीक रहता है, क्योंकि out of these three sections ऐसा देखा गया है कई बार कि बच्चों का एक या दो सेक्शन बहुत स्ट्रांग रहता है और वहीं किसी का एक सेक्शन वीक रहेगा, किसी के दो सेक्शन वीक रहेंगे, या कोई तीनों सेक्शन में एवरेज होगा। अगर मैं यहाँ अपने सामने 100 बच्चों को बिठाऊंगा, उन सब पे रिसर्च करूंगा कि भाई तेरा QUANT वीक है, तेरा LRDI वीक है, वर्बल किसका वीक है, तो शायद मैं तब तो ये समझ पाऊंगा, ये एग्जैक्ट रिपोर्ट मेरे पास आएगी, ठीक है। कहने की बात ये है कि अगर आप अभी किसी भी टाइप में आते हो, यार मेरा QUANT वीक है, मेरा LRDI वीक है, मेरा वर्बल वीक है, मेरे तीनों वीक है, तो मुझे ऐसा लगता है अगर आपको CAT क्रैक करना है 2025 में, ठीक है, जो हमारा एग्जाम नवंबर 2025 में होगा, तो आप लोगों के पास मोर देन सफिशिएंट टाइम है, मोर देन सफिशिएंट टाइम है आप लोगों के पास, ठीक है। मतलब 400 डेज हमारे पास लगभग लगभग है। इन 400 डेज में आप अपने फंडामेंटल्स के साथ साथ अपने बाकी टॉपिक्स पे बहुत सॉलिड कमांड बना सकते हो, ठीक है। मतलब अगर बेसिक से बिल्कुल स्टार्ट करोगे ना, तो बेसिक से लेके कब आप बेसिक्स कवर करोगे, moderate, difficult, advance level questions, सारे टाइप्स की वैरायटी आप कवर कर सकते हो। आपके पास इतना टाइम है, बस आपको थोड़ा सा फोकस्ड रहना है, ठीक है। आप कहीं से भी अपना सिलेबस कंप्लीट करो, ठीक है, किसी यूट्यूब चैनल से करोगे या कहीं से भी कोचिंग ज्वाइन करोगे, तो आपको वहां पे एक एक टॉपिक अपना बहुत ही सॉलिड तरह से कवर करना है। फिर उसके एज मच एज क्वेश्चन, जितने ज्यादा तुम प्रैक्टिस कर सकते हो वो करना है, विद उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की जो अप्रोच होनी चाहिए वो बहुत सॉलिड होनी चाहिए। और कभी भी जब आप कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हो ना, तो ऐसे कॉन्सेप्ट पढ़ा करो जिनसे आपके एक दो क्वेश्चन नहीं, मल्टीपल वैरायटी के क्वेश्चंस कवर हो रहे हो, ठीक है। तो हम लोग का जो पूरा करिकुलम रहता है ना, जब हम लोग अपनी क्लासेस या अपने बैचेस प्लान करते हैं, तो ये वाला जो बैच होता है ना, जो हम लोग मतलब सबसे पहले लाते हैं 400 डेज वाला बैच, इसमें हम शुरू के 40 टू 45 डेज ना बच्चे के फंडामेंटल्स पे लगाते हैं कि तुम्हारे फंडामेंटल्स कैसे इंप्रूव करना है, LRDI के फंडामेंटल्स पे तुम्हें क्या पढ़ना पड़ेगा, QUANT के फंडामेंटल्स पे तुम्हें क्या पढ़ना पड़ेगा। हमारा पूरा फोकस इन्हीं चीजों पर रहता है, क्योंकि सफिशिएंट टाइम है। हमें भी कोई ऐसा नहीं रहता कि हमें सिलेबस कंप्लीट कराना है, बहुत जल्दी कंप्लीट कराना है, ऐसा कोई माइंडसेट हमारा रहता नहीं है, ठीक है।
तो इन 400 डेज को आप कैसे प्लान करोगे मैं एक बार आप लोगों को बता देता हूं। सबसे पहला सेक्शन, ठीक है, quant, then LRDI, then VARC, ठीक है। तो हमारे पास तीनों सेक्शन है, ठीक है। एग्जाम में ही सबसे पहला जो सेक्शन आता है आपको पता है VARC का आता है, then LRDI का आता है, then QUANT का आता है। अच्छा, आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि हमारा एग्जाम का पैटर्न क्या है, ठीक है। अगर मैं एग्जाम के पैटर्न की बात करता हूं तो आप लोगों को पता होना चाहिए हमारा एग्जाम टू आवर्स का होता है, जो ड्यूरेशन होता है वो टू आवर्स का होता है, ठीक है। मतलब 20, 21, 22, 23 में जो हमारे एग्जाम्स हैं उनका ड्यूरेशन टू आवर्स रहा है। 24 में जो एग्जाम होगा अभी 24 नवंबर को, उसका ड्यूरेशन भी टू आवर्स का रहेगा। फिर इसमें हमारे पास तीन सेक्शंस होते हैं। पहला सेक्शन जो एग्जाम में आता है वो VARC आता है, दूसरा सेक्शन आता है DILR और तीसरा सेक्शन आता है QUANT का। 40 मिनट्स हमारे पास इसके लिए होते हैं, 40 मिनट्स के हमारे पास इसके लिए होते हैं, 40 मिनट्स हमारे पास इसके लिए होते हैं। VARC में हमारे पास 24 क्वेश्चंस आते हैं, DLR में हमारे पास 20 क्वेश्चंस आते हैं, QUANT में हमारे पास 22 क्वेश्चंस आते हैं। ओवरऑल हमारे पास देखा जाए तो हमारे पास 120 मिनट्स का टाइम होता है और हमारे पास कितने क्वेश्चंस होते हैं, 66 क्वेश्चंस होते हैं। एंड इन 66 क्वेश्चंस में से अगर आप 50% क्वेश्चंस को भी सही कर देते हो, यानी कि 33 क्वेश्चंस को भी अगर आप सही कर दोगे तो आपका जो परसेंटाइल आएगा बहुत अच्छा आएगा, मतलब definitely you will get more than 98 percentile, ठीक है। पेपर का लेवल कैसा भी रहे, ठीक है, मतलब नो डाउट ये चीजें पेपर के लेवल डिपेंड करती है, बट जो CAT का लेवल है ऑन एन एवरेज देखा गया, अगर आप पिछले 6-7 साल के स्कोर वर्सेस परसेंटाइल को कंपेयर करोगे तो 190 से 100 मार्क्स के बीच में आपके परसेंटाइल इतने आ जाते हैं ओवरऑल की अगर मैं बात करूं। और इसी चीज को हम लोग कंबाइनली ऐसे बोल देते हैं कि यार अगर तुमने 50% क्वेश्चन ही सही कर दिए ना CAT में तो तुम्हारा काम हो गया है, ठीक है। 66 में से अगर तुमने 33 क्वेश्चन भी सही कर दिए। एक क्वेश्चन आपको बताइए, दो तरह के क्वेश्चन हमारे पास आते हैं, एक तो होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और एक हमारे पास होते हैं टीटा क्वेश्चंस, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में जो आपकी मार्किंग होती है plus three for correct question and minus one for wrong answer. Theta questions में क्या होता है, हमारे पास ऑप्शंस नहीं होते, उनका जो आंसर होता है वो एक इंटीजर होता है, ठीक है। वो हमें टाइप करना होता है कीबोर्ड से वहां पे, उसमें सिर्फ हमें प्लस थ्री मिलते हैं, नेगेटिव मार्किंग उसमें नहीं होती है, मतलब अगर आप गलत लिख दो तो आपको कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं हमारे एग्जाम में, अगर मोटा मोटा देखा जाए तो लगभग 60% टू 60 टू 65% हमारे पास एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, वहीं 30 टू 35% हमारे पास टीटा क्वेश्चंस होंगे। ये मोटा मोटा हमारे एग्जाम का पैटर्न है। अगर मैं क्वेश्चंस के लेवल ऑफ डिफिकल्टी की बात करूं, नो डाउट CAT एक इंडिया का सबसे टफेस्ट एप्टीट्यूड एग्जाम है, और जब मैं वर्ड टफेस्ट यूज कर रहा हूं तो इसमें जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस रहता है वो बहुत अच्छा रहता है, ठीक है। मतलब उस लेवल के क्वेश्चंस करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आप ये नहीं कह सकते सर प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट तो मैंने क्लास सिक्स में पढ़ा था, मैंने क्लास एट में पढ़ा था, उसके क्वेश्चन तो मैं सॉल्व कर लूंगा। हो सकता है आप लोग क्वेश्चन सॉल्व कर लो, लेकिन अगर आपको CAT की बहुत सॉलिड तरह से प्रिपरेशन करनी है तो you need minimum एट मंथ्स। अगर आपका आईक्यू लेवल बहुत अच्छा भी है तो आपको एट मंथ्स का टाइम चाहिए, टेन मंथ्स का टाइम चाहिए, इतना टाइम चाहिएगा आप लोगों को, ठीक है। So this is all about exam pattern guys. अब हमारे पास देखो इंडिया में कोई भी एग्जाम हो, मैं हमेशा बोलता हूं कि सबसे पहले तो उसका सिलेबस है। जब तक आप उस एग्जाम का सिलेबस कवर नहीं करोगे तो आप उसको क्रैक करने का सोच भी नहीं सकते, ठीक है। QUANT आपको कवर करना है, LRDI आपको कवर करना है, VARC आपको कवर करना है, ठीक है। अगर मैं QUANT की बात करूं तो QUANT में हमारे पास जो हमारे फंडामेंटल्स जिससे कवर होते हैं वो टॉपिक होता है हमारे पास number system. Numbers and number system इसको बोलते हैं। यहां से हमारे फंडामेंटल्स कवर होंगे। वही ना, जैसे मैंने बोला बेसिक्स वीक है तो फंडामेंटल्स हमारे यहां से कवर होंगे, ठीक है। दूसरा फिर हमारे पास जो आता है जिसका सबसे ज्यादा वेटेज रहता है हमारे एग्जाम में वो है अर्थमेटिक सेक्शन। फिर हमारे पास जो आता है वो आता है अलजेब्रा सेक्शन, और तीसरा जो हमारे पास आता है वो आता है ज्योमेट्री प्लस मेंसुरेशन, और चौथा जो हमारे पास आएगा नंबर सिस्टम के अलावा वो आएगा P and C probability. So this is the syllabus of our exam of, ठीक है, CAT का सिलेबस है ये, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड सेक्शन का सिलेबस है। यहां से हमारे फंडामेंटल्स कवर होंगे। अर्थमेटिक का एग्जाम में सबसे ज्यादा वेटेज रहता है, मतलब आप ये मान के चलो हमारे एग्जाम में 35 टू 40% क्वेश्चंस अर्थमेटिक के आएंगे। अलजेब्रा की अगर मैं बात करूं तो 25 टू 30% क्वेश्चन हमारे अलजेब्रा के आएंगे। ज्योमेट्री अगर मेंसुरेशन की बात करता हूं मैं, हमारे पास लगभग 15 टू 20% क्वेश्चन ज्योमेट्री मेंसुरेशन के आएंगे। वहीं पीएनसी प्रोबेबिलिटी के एक दो क्वेश्चन, नंबर सिस्टम का भी एक दो क्वेश्चन। सर नंबर सिस्टम का अगर एक दो क्वेश्चन आएगा तो हम इसको क्यों पढ़ते हैं या हम पीएनसी प्रोबेबिलिटी को क्यों पढ़ते हैं? नंबर सिस्टम आपके फंडामेंटल्स को बहुत ज्यादा इंप्रूव करेगा। नंबर सिस्टम एक ऐसा चैप्टर है जैसे इसमें एलसीएम एचसीएफ के बारे में पढ़ेंगे, फैक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे, वो सारी चीजें हमारी कहीं ना कहीं अर्थमेटिक में, अलजेब्रा में, इवन ज्योमेट्री मेंसुरेशन में भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली यूज हो रही होती है, जहां पे भी जितने भी टॉपिक हम इसमें पढ़ेंगे। तो इसको पढ़ना इसलिए जरूरी है। पीएनसी प्रोबेबिलिटी को पढ़ना क्यों जरूरी है सर? जब CAT में एक या दो क्वेश्चन आ रहा है, एक ही आता है वैसे पिछले कुछ साल से देखोगे तो दो तो बहुत टाइम हो गया है हुए, ठीक है। पीएनसी प्रोबेबिलिटी की अगर आप बात करोगे तो पीएनसी प्रोबेबिलिटी CAT में भले ही कम आ रहा हो, लेकिन जब आप SNAP दोगे, एनमैट दोगे, वहां पे पीएनसी प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन थोड़े आते हैं। So this is all about the syllabus, ठीक है। अगर मैं भाई बात करूं LRDI की, तो एलआर के फंडामेंटल्स हम लोग मतलब जो हमारे LRDI के फंडामेंटल्स हम सुडोको से इंप्रूव कर सकते हैं। जितने भी हमारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की पजल्स होती हैं उनको पहले अपने दिमाग का थोड़ा थिंकिंग लेवल बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। जब आप चीजों को सोचना, क्योंकि it's all about logics, literally आपके लॉजिक किस लेवल पे लग रहे हैं, ठीक है। फिर इसमें भी एक सिलेबस है, जैसे QUANT का सिलेबस है, ऐसे लॉजिकल रीजनिंग का भी एक सिलेबस है, डीआई के भी कुछ टॉपिक्स हैं, वो तो बेसिक चीज है, वो तो करना ही है हमें, ठीक है। इसके अलावा हमारे जो टॉपिक्स हैं जैसे लीनियर अरेंजमेंट हुआ, सर्कुलर अरेंजमेंट हुआ, डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, फिर हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन के बाद हमारे पास वो सीक्वेंसिंग वाला आ गया, रूट्स एंड नेटवर्क आ गया हमारे पास, एंड then हमारे पास डीआई के टॉपिक्स आ गए, QUANT बेस्ड पजल्स हो गई, गेम्स एंड टूर्नामेंट हो गया, डीआई में टेबल्स हो गया हमारे पास, पाई चार्ट हो गया हमारे पास, ठीक है। मतलब दो चार्ट्स को मिला के भी क्वेश्चंस आ जाते हैं कि उसने पाई भी पूछ लिया, उसने टेबल्स भी बना दी, ठीक है। हमारे लॉजिक बेस्ड डीआई भी आ गया कि डीआई एक ऐसा है जिसमें लॉजिक भी हमारा लग रहा है, QUANT बेस्ड पजल्स भी आ गई कि पजल में QUANT का यूज हो रहा है। So these are the topics of LRDI.
LRDI में वो पूरी कोशिश करता है कि अगर वो एक सेट बना रहा है, सेट का मतलब होता है एक सेट में चार या पांच क्वेश्चंस आपके पास होंगे, तो वो पूरी कोशिश करता है कि यार कम से कम वो दोनों को मिक्स करने की कोशिश करता है कि वो उस एक LRDI के सेट में लॉजिकल रीजनिंग की भी चीज इन्वॉल्व कर ले और डीआई की भी। इस तरह के पैटर्न को CAT थोड़ा ज्यादा पूछ रहा है पिछले कुछ सालों से, अगर आप नोटिस करोगे तो, ठीक है। डायरेक्टली सेट भी आते हैं, रूट्स एंड नेटवर्क से बच्चे बोलते थे नहीं आता, उसने दे दिया था रूट्स एंड नेटवर्क से भी रिसेंटली CAT में क्वेश्चन, ठीक है। रूट्स एंड नेटवर्क से भी आ सकता है, ठीक है। हमारा क्या देखा क्या गेम्स एंड टूर्नामेंट से भी डायरेक्ट सेट आ सकता है, ठीक है। पजल्स की तो इतनी वैरायटी है, जितना करो उतना कम, जितना करो उतना कम, ठीक है। मतलब अलग अलग, इसलिए वही ना, पहले इसमें शुरू के अगर 30-40 दिन आपने अपने फंडामेंटल्स कि दिमाग कैसे काम करेगा LRDI के सेट्स को सॉल्व करने के लिए, उस पर अगर काम कर लिया तो फिर टॉपिक्स कवर करने में इतना टाइम नहीं लगेगा और वो चीजें आपको समझ में भी आएंगी। भाई कुछ तो फंडामेंटल चाहिए ना। अब जैसे मैं, क्योंकि QUANT एक ऐसा सेक्शन है जो आपने बचपन से पढ़ा है, आपको पता है हाँ प्रॉफिट लॉस क्या होता है, रेशियो क्या होता है, परसेंटेज क्या होता है, ये टॉपिक्स आपने कहीं ना कहीं पहले देखे हैं। बट लॉजिकल रीजनिंग डीआई तो आपका कहीं पे डीआई चलो ठीक है तुमने डीआई को तभी भी QUANT में कराओ, क्या लॉजिकल रीजनिंग कभी हमारा बचपन से लेकर अब तक किसी सिलेबस का पार्ट रहा था क्या कि नहीं नाइन्थ क्लास में एक सब्जेक्ट लॉजिकल रीजनिंग का होता था, इलेवेंथ में एक सब्जेक्ट, ऐसा कभी नहीं था। तो लॉजिकल थिंकिंग एबिलिटी पहले आपको अपनी जनरेट करनी पड़ेगी, डिफरेंट डिफरेंट तरह की पजल्स करके। वो ऐसे ही होता है, ठीक है, सब लोग ऐसे ही करते हैं। हमने तो बल्कि अपने करिकुलम में ये चीज बहुत ही इंप्रूव कर रखी है कि स्टार्टिंग के हमारे सेशंस, मतलब ब्रेन ट्रेन, मतलब तुम्हारा ब्रेन तो खुले पहले चीजों को सोचने के लिए, वहीं पे फोकस रहता है। क्योंकि जब बच्चे का थिंकिंग प्रोसेस शुरू हो जाएगा ना, लॉजिकल एबिलिटी उसकी थोड़ी जनरेट होनी शुरू हो जाएगी, तब वो सेट सॉल्व करने में उसको मजा आएगा। सीधा टॉपिक पे जाने का कोई लॉजिक नहीं है कि सीधा मैं पहली क्लास में जाके वहां लीनियर अरेंजमेंट पढ़ाना शुरू कर दूं, वो सही नहीं है, मतलब ठीक है। वो मतलब तुम्हें पता है कि यार सीधा टॉपिक सिलेबस सिलेबस कवर कराना है तो वो तो अलग चीज है, ठीक है, लेकिन बच्चे का पहले थिंकिंग प्रोसेस तो जनरेट हो ना, वो सोचना तो शुरू करे ना कि हाँ एक्चुअल में लॉजिकल रीजनिंग में होता क्या है। अब जैसे verbal ability and reading comprehension है, वर्बल एबिलिटी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की अगर मैं बात करूं तो CAT में आप लोगों ने बचपन में क्लास टेंथ में भी, बोर्ड एग्जाम में, हमारे पास ट्वेल्थ में भी आरसीज आते थे। आरसी देके रखता था, उसके नीचे चार क्वेश्चन रहते थे, हमें उसके आंसर्स लिखने होते थे, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे हमारे एग्जाम में 66.66% मतलब 24 क्वेश्चन हमारे पास आरसी के वर्बल एबिलिटी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के आते हैं। इसमें से 16 क्वेश्चन तो हमारे आरसी के ही रहते हैं, 16 क्वेश्चन हमारे आरसी के रहते हैं। तुम बोलोगे सर 16 क्वेश्चन आरसी के आएंगे, चार आरसी आ जाएंगे चार चार क्वेश्चन के। मतलब तुम खुद देखो, तुम बोलोगे सर हमारा 2/3 सिलेबस तो फिर आरसी है, आरसी तो कोई भी फैकल्टी 10 सेशंस में कवर कर देगा। ऐसे नहीं होता ना। अब वहां थीम्स देखी जाती है कि अच्छा ये वाला जो आरसी है ये साइंस थीम पे बेस्ड था, ये इकोनॉमिक्स की थीम पे बेस्ड था, ठीक है। बहुत सारी वेराइटीज हैं। VARC तो खैर मतलब नो डाउट यार, देखो मैं रियलिटी बोलता हूँ, मुझ मैंने इसमें खुद बहुत स्ट्रगल किया था, ठीक है। इन दोनों का मेरे पास मतलब ठीक है थोड़ा सा होता रहा ना, कुछ लोगों का शुरू से QUANT ठीक रहता है, बोलो मैंने बहुत ज्यादा काम इन पे किया था, तो VARC में क्या है आप लोगों का, लेकिन अगर आपको आरसी, मतलब जब आपको VARC वाला फैकल्टी बताएगा ना आरसी के बारे में, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट थीम्स के आरसी बताएगा, तो सारे कराएगा आपको, ठीक है। डिकोड कैसे करना है, अब वो सीधा ऐसा नहीं होगा ना, जैसे मान लो बचपन में आरसी आता था कि जो चिंटू की मम्मी है, चिंटू की मम्मी का नाम ये है, क्वेश्चन बना दिया कि चिंटू की मम्मी कौन थी, वो ऐसे आरसीज नहीं आएंगे ना, ठीक है। अब आरसी सॉल्व करने के लिए कई बार क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिटिकल रीजनिंग वाला पैटर्न भी यूज होता है, ठीक है। फिर वीए के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे पैरा जंबल हो गया, पैरा समरी हो गया, पैरा कंप्लीशन हो गया, ये क्वेश्चंस भी हमारे पास आएंगे। मोटा मोटा हमारे पास 16 क्वेश्चंस हमारे पास आरसी के आएंगे। तो ये हमारा लगभग लगभग सिलेबस है। तुम बोलोगे इतना कम सिलेबस है, इतना कम सिलेबस करने के लिए तुम अभी से बोल रहे हो प्रिपरेशन करने के लिए, लिटरली चाहिए टाइम, ठीक है। क्योंकि यार देखो अभी अगर मैं बोलूं हमारे पास 400 डेज हैं, आप मान के चलो इन 400 डेज में से, इन 400 डेज में से आप निकाल लो 40 डेज तो पहले ही निकाल लो आप। इन 40 डेज में प्योरली आपके फंडामेंटल्स पे काम होगा, प्योर फंडामेंटल्स पे। किसी को QUANT वीक है, किसी का लॉजिकल रीजनिंग है, पहले इन 40 डेज में सबको एक लेवल पे लाया जाएगा। 40 डेज के बाद, ठीक है, 40 डेज के बाद आपको सिलेबस कवर कराना शुरू किया जाएगा। 40 डेज में आप फंडामेंटल्स इंप्रूव करोगे अपने, कि यार मेरा लॉजिकल रीजनिंग वाला पार्ट वीक था, तो इन 40 डेज में आपको एक आपकी एबिलिटी जनरेट की जाएगी आपके माइंड की, ताकि आप उस लेवल चीजों के बारे में सोचना शुरू कर दो। आप थोड़ा सोचना शुरू कर दो कि वर्बल में जैसे आपको वोकैबुलरी कैसे याद की जाती है, वोकैबुलरी याद करने की टेक्निक्स क्या हैं, आरसी को डिकोड कैसे करना है, कौन कौन से वर्ड्स पिक कर, मतलब ये सारी चीजें आपको सिखाई जाएंगी स्टार्टिंग में, ठीक है। ग्रामर का क्या रोल है हमारे सिलेबस में, वो सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। पहले पता तो लगे ना कि क्या होता क्या है। देन मतलब कहीं से भी कर रहे हो, मैं ये नहीं कह रहा कि आप एमबीए MBA Pathshala से पढ़ो, स्टार्टिंग के 40 डेज आप अपने फंडामेंटल्स इंप्रूव करने में लगा सकते हो, ठीक है। रेशो के बारे में पता होना चाहिए कि हाँ यार अगर आ, क्लास में 80 स्टूडेंट्स हैं तो बॉयज और गर्ल्स का रेशो 5:3 है, तो बॉयज 50 होंगे, गर्ल्स 30 होंगे। ये हमें सॉल्व ना करना पड़े, हमें इसको ईजिली निकालने। हमें जैसे QUANT के फंडामेंटल्स प्रूव करना है तो हमें स्क्वायर्स पता होने चाहिए, हमें क्यूब्स पता होने चाहिए, हमें टेबल्स याद होनी चाहिए। तो ये हमारे फंडामेंटल्स होंगे, इनको याद करने की टेक्निक्स वगैरह, ठीक है, कैलकुलेशन के क्या शॉर्टकट्स हैं, ठीक है, वो सारी चीजें हम इसमें सीखेंगे। हमारा फंडामेंटल्स इंप्रूव हो जाएगा 40 डेज में। उसके बाद 40 डेज में हमारा लेवल बन गया। उसके बाद यार आप मान के चलो कम से कम 7 मंथ्स, ठीक है, 7 मंथ्स आप लोगों को लगेंगे। मतलब मोटा मोटा अगर मैं आपको बताऊं तो दो सौ दिन या 220 दिन, मतलब 200 टू 220 डेज, 200 टू 220 डेज में आपका सिलेबस बहुत सॉलिड तरह से कंप्लीट हो जाएगा। 200 टू 220 डेज में आपका सिलेबस बहुत ही सॉलिड तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इतना टाइम चाहता है, ठीक है, इतना टाइम सबको चाहिए। अब सिलेबस कंप्लीट करने का मतलब ये नहीं होता है कि हमने आज टॉपिक पढ़ा है, मैं आया 2 घंटे मैंने पढ़ा दिया रेशो पूरा।
मैं छोटे से छोटे टॉपिक कंप्लीट कराने के लिए बड़ा अच्छा एक एक टाइप कवर कराता हूं, पूरा टाइम लेता हूं मैं, ठीक है। और जब हमारे पास इतना सफिशिएंट टाइम होता है, हम कोई भी अपना बैच इतनी जल्दी स्टार्ट कर रहे होते हैं, तो लिटरली हमारे पास फिर पूरी प्लानिंग रहती है कि हाँ यार हम इसमें ये चीजें कवर करेंगे, ठीक है। सो दिस इज मतलब एक एक टॉपिक। और स्मार्ट वर्क हमें करना है। जब स्मार्ट वर्क की बात होती है, जिस सेक्शन का QUANT में या जिस यूनिट का QUANT में वेटेज ज्यादा है उसको पहले कवर करो। जैसे अर्थमेटिक पहले कवर होना चाहिए, QUANT के फंडामेंटल्स के लिए हम नंबर सिस्टम कवर कर लेंगे, ठीक है। अर्थमेटिक पहले कवर करो, देन अलजेब्रा के बेसिक्स कवर करो, फिर अलजेब्रा के क्वेश्चन, एक एक टॉपिक को आराम से, मतलब एक एक टॉपिक को अगर आप आठ आठ दस दस दिन भी दोगे ना, ठीक है, आपकी लिटरली बहुत सॉलिड कमांड बन जाएगी। अभी ये सुनने में जितना ईजी है, करने में इतना ईजी नहीं है। तुम बोलोगे यार मैं प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट को आठ दिन तक पढ़ रहा हूं। तुम जब पढ़ना शुरू करोगे ना, तुम्हारा फ्लो मेंटेन शुरू में रहता है बढ़िया, शुरू में तुम बिल्कुल ऐसे मेंटेन कर लेते हो। जब वो चीजें होनी शुरू हो जाती हैं तुम लोगों के साथ, तब प्रॉब्लम आती है। तो बीच में तुम्हारे लिए मोटिवेशन सेशन भी रखने पड़ते हैं, तुम्हें मोटिवेट भी किया जाता है, तुमसे फोन कॉल से बात भी की जाती है, वन टू वन मेंटरशिप भी होती है, ठीक है। So these are the things, क्योंकि एक हफ्ते की बात नहीं है, चार सौ दिन हमें मेंटेन रहना है, चार सौ दिन हमें एक प्रोसेस फॉलो करना है, ठीक है। हम मतलब एक एग्जाम को टारगेट करना इतना भी इजी नहीं है ना यार, इतना इजी होता तो सब क्रैक कर लेते ना। नो डाउट आपको मेहनत करनी पड़ेगी और बहुत सॉलिड तरह से मेहनत करनी पड़ेगी। तो मतलब मेरा मानना यह है कि अगर आप अभी से अपना CAT का प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो तो by the end of June, June तक आपको अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेना चाहिए। जून तक आप लोग अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेना चाहिए, अपना अस्सी-नब्बे परसेंट सिलेबस आपको कंप्लीट कर लेना चाहिए जून तक, मेरा मानना यह है, ठीक है। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी, मुझे नहीं लगता कि यहां तक किसी को कोई दिक्कत परेशानी होगी। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जून तक आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया। आप बोलोगे सर जून में अगर सिलेबस कंप्लीट हो गया तो हम लोग जून से लेके नवंबर तक क्या करेंगे? फिर हम लोग जून से लेके नवंबर तक क्या करेंगे सर? पेपर तो हमारा नवंबर में होगा। भाई जून से लेके आप रिवीजन भी तो होता है ना, क्योंकि आपने कोई टॉपिक मान लो जनवरी में पढ़ा है, अब जुलाई में जून तक ज्यादा आप उसको भूल जाओगे, आप उसका रिवीजन करो, रिवीजन के बाद उसके टेस्ट दो, जो टॉपिक टेस्ट होते हैं हमारे पास। आपको लग रहा है आपका एक पूरा सेक्शन कंप्लीट हो गया, उस सेक्शन का टेस्ट दो। आपको लग रहा है नहीं QUANT में अच्छी कमांड बन रही है, तो QUANT के सेक्शनल लगाने शुरू कर दो, QUANT के सेक्शनल लगाओ, उधर फिर LRDI के सेक्शनल लगाओ, क्योंकि इतना सिलेबस है, वो सिलेबस सारा का सारा एक बार पढ़ के तो दिमाग में सेट नहीं होगा, उसको रिविजन रिविजन नहीं करना पड़ेगा, उसका टॉपिक टेस्ट भी लगाने पड़ेंगे, उन टॉपिक टेस्ट का एनालिसिस भी करना पड़ेगा कि मैं कहां गलती कर रहा हूं। किसी टॉपिक में अगर मैं हर बार मेरे मार्क्स कम आ रहे हैं तो मुझे उसको और ज्यादा टाइम देके दोबारा भी पढ़ना पड़ेगा। कई बार ऐसा भी होगा आपको एक टॉपिक को तीन बार भी पढ़ना पड़े, पढ़ना पड़ता है। होती है ऐसी कुछ लोगों को दिक्कत कि पांच टॉपिक्स तो बड़ा अच्छी तरह समझ में आ गए, ये छठवां टॉपिक मेरे को समझ में नहीं आ रहा, तो ये काम भी आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए सेफर साइड पे जून, मतलब जून तक, जून क्या है जुलाई मान लो ना, जून तक तो सिलेबस कंप्लीट होगा हमारा, जुलाई है, अगस्त है, सितंबर है, अक्टूबर, नवंबर है, पूरे पांच मंथ है। इन पांच महीने में हम एक बार सिलेबस कंप्लीट करने के बाद मान लो हमने दो मॉक्स दिए, दो मॉक्स देने के बाद पता लग रहा है कि यार these are the topics जिनमें मेरे क्वेश्चंस हमेशा गलत हो रहे हैं, तो इट मींस मुझे उनको और ज्यादा टाइम देना है, उनको दोबारा से रिवाइज करूंगा, उनको दोबारा से लेक्चर्स देखूंगा, ये काम आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपके पास पांच महीने का विंडो है, इस पांच महीने में अपना टेस्ट दो, अपने टेस्ट को इंप्रूव करो, सेल्फ एनालिसिस करो कि मेरे साथ दिक्कत कहाँ है, क्योंकि जून तक आप सब सारे के सारे बच्चे एक ही नाव में बैठे हुए थे, सब लोग सिलेबस कंप्लीट करने में लगे हुए थे। अब जब जुलाई से आप लोग अगर मॉक लगाना शुरू करते हो तब आपको पता लगता है यार मेरे फ्रेंड का जो वीक पॉइंट है वो टी टाइम स्पीड डिस्टेंस है, मेरे अलजेब्रा में मार्क्स नहीं आ रहे, मुझे लॉगरिथम का क्वेश्चन हमेशा गलत हो जा रहा है, क्वाड्रेटिक क्वेश्चन गलत हो जा रहा है। उसके बाद हमें थोड़ा सा सेल्फ एनालिसिस का टाइम मिलता है कि मेरी प्रॉब्लम्स कहाँ हैं, अब सर ने तो पूरा करा दिया, अब मेरी प्रॉब्लम्स कहाँ हैं। फिर उनके और एडवांस क्वेश्चंस करो, आपको लगता है कि इस टॉपिक का इतना हो गया, उनके और एडवांस क्वेश्चंस करो, हमें करना पड़ेगा, इतनी चीजें अपने को करनी पड़ेंगी। एंड आई होप आपको ये समझ में आ भी रही होंगी कि हाँ, एग्जाम के बाद एक फेस ऐसा भी आता है जिसमें हम एक एक टॉपिक का टेस्ट लगा रहे होते हैं, ठीक है। वैसे तो मेरा मानना है जैसे जैसे आप एक एक टॉपिक कवर करते रहो ना, उसके बाद ही उसका टेस्ट लगाते रहो, एक एक टॉपिक कवर करो उसके बाद उसका टॉपिक टेस्ट लगाते रहो। सेम एज जब आपका एक पूरा सेक्शन कवर हो जाए उस सेक्शन के टेस्ट लगाओ, ठीक है, उनका एनालिसिस करो, ठीक है। जुलाई से तो आपको वालो हफ्ते में मैं एक QUANT का सेक्शन दूंगा, एक LRDI का सेक्शन दूंगा, एक VARC का, ये हमारा लेवल बन जाना चाहिए अगर कोई अभी से स्टार्ट कर रहा है, यानी कि अक्टूबर से अगले साल CAT देने का प्रिपरेशन कर रहा है, CAT 25 का, ठीक है। सो ये प्लानिंग होनी चाहिए। आप एक एग्जाम को टारगेट कर रहे हो तो आपको एक पूरी प्लानिंग लेके चलनी पड़ेगी ना यार, कि कब तक मुझे क्या करना है, इस टाइम तक मेरा ये सिलेबस हो जाएगा, इस टाइम तक ये चीजें कवर हो जाएंगी। बिना प्लानिंग के कोई भी चीज एग्जीक्यूट नहीं हो सकती। प्लानिंग फर्स्ट है, देन एग्जीक्यूशन है, उसके बाद ही तो एग्जीक्यूट करोगे ना आप लोग, ठीक है। So these are the things जो करनी चाहिए। अभी प्रिपरेशन स्टार्ट हो रही है, next forty days for fundamentals, then next seven months for हमारे किसका होगा, सिलेबस कंप्लीशन का, देन नेक्स्ट फाइव मंथ्स हमारे पास किस चीज के लिए होंगे, टेस्ट, एनालिसिस, सेल्फ इंप्रूवमेंट, ठीक है, कि कहां पे क्या दिक्कत आ रही है, कोई टॉपिक दोबारा पढ़ना है दोबारा पढ़ूंगा, ये प्रॉब्लम आ रही है अपने मेंटोर से डिस्कस करता हूं, ये सारी चीजें हमें करनी पड़ेंगी, ठीक है। मतलब रिवीजन में टाइम लगता है यार, ऐसा नहीं होता ना, रिवीजन या रिवीजन कर लो या advance level practice, advance level practice जैसे हम लोग अभी अपने बूस्टर कोर्सेज वगैरह में कराते हैं बच्चों को, एडवांस लेवल प्रैक्टिस कराते हैं, तो उसके लिए भी तो आपको एक टाइम फ्रेम, एक टाइम निकालना पड़ेगा ना, ठीक है, ऐसे नहीं होंगी वो चीजें। तो basically these are the things जिन पे हमें काम करना है, ठीक है। अगर हम ढंग से CAT 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से ये टाइम आपके पास होना चाहिए। मतलब मैंने यहाँ पे बताया भी था आप लोगों को, ठीक है, इन 400 डेज को ब्रेक कर लो, 40 days for fundamental, then next 200 to 220 days आप लोगों के पास होना चाहिए बिल्कुल सिलेबस कंप्लीट करने का। स्पेशली जो बच्चे कॉलेजेस में हैं, वर्किंग प्रोफेशनल है, उन लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट टाइम है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि यार आप लोग कहीं ना कहीं ऑलरेडी इन्वॉल्व हो अपने डेली लाइफ में, आपके लिए टाइम निकालना लिटरली मतलब इतनी जल्दी आप टाइम निकाल नहीं पाते। कॉलेज वाला मान लो पांच घंटे कॉलेज जा रहा है, आठ घंटे कॉलेज जा रहा है, वर्किंग वाला आठ घंटे की शिफ्ट कर रहा है, नौ घंटे की शिफ्ट कर रहा है, तो उसके पास तो ऑलरेडी टाइम कम है ना, तो उसको पहले से ही प्रिपरेशन लेके करनी चाहिए अपनी, थोड़ा एडवांस उसको बनना पड़ेगा, ठीक है। तो I think this is the perfect time to start the preparation. अगर आपके पास टाइम की कमी है, कॉलेज में मान लो सेकंड ईयर में हो, आपकी तीन साल की ग्रेजुएशन, आप सेकंड ईयर में हो, तो आपको अगले साल CAT देना है, तो CAT की प्रिपरेशन करो ना अभी। सेकंड ईयर वाला बच्चा CAT दे सकता है। जिस बच्चे का ग्रेजुएशन तीन साल का है और वो अभी सेकंड ईयर में आया है, ठीक है, तो वो नेक्स्ट ईयर CAT के लिए एलिजिबल है। जो बच्चे की ग्रेजुएशन फोर इयर्स की है, अगर वो अभी अपने थर्ड ईयर में आया है तो वो नेक्स्ट ईयर CAT के लिए एलिजिबल है। CAT का एग्जाम आप कब लिख सकते हो? जब आप अपनी ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हो, यानी कि नवंबर में CAT का एग्जाम होगा, तो उस साल अगर नवंबर में आप अपनी ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हो ना, तो आप एलिजिबल हो, क्योंकि नवंबर में एग्जाम होता है, दिसंबर लास्ट या जनवरी में रिजल्ट आएगा, फिर जीडीपीआई वाला प्रोसेस स्टार्ट होता है, आपका एडमिशन तो जुलाई में ही होता है ना एमबीए में, और उधर मई तक आप लोगों का ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आपको ईयर गैप नहीं चाहिए तो you guys are eligible. अगर आपका ग्रेजुएशन तीन साल का है तो आप सेकंड ईयर में अभी आए हो, आपका सेकंड ईयर चल रहा है, तो आप एलिजिबल हो। अगर आपका ग्रेजुएशन फोर इयर्स का है, आप अभी थर्ड ईयर में आए हो, तो आप नेक्स्ट ईयर CAT के लिए एलिजिबल हो, CAT 2025 के लिए एलिजिबल हो। ये एलिजिबिलिटी वाला ही बहुत इशू रहता है बच्चों को, ठीक है। So these are the things जो मतलब मेरे हिसाब से एक बच्चे को फॉलो करनी चाहिए अगर कोई सीरियसली CAT 2025 को टारगेट कर रहा है। नो डाउट, जैसे मैंने आपको लग रहा होगा सर आपने सिर्फ सेक्शंस बताए हैं, क्योंकि इनके ज्यादा डिस्कशन नहीं कर सकता ना मैं इनका। अब मुझे पता है अरिथमेटिक में जैसे दस टॉपिक्स हैं, मैं जब पढ़ाता हूं तो मुझे लगभग फोर्टी फिफ्टी डेज तो नंबर सिस्टम पढ़ाने में लगेंगे, मैं यहीं से आपके सारे फंडामेंटल्स इंप्रूव करूंगा। फिर अर्थमेटिक जब पढ़ाऊंगा तो मुझे कम से कम तीन महीने लग जाएंगे अर्थमेटिक पढ़ाने में, ठीक है। जब मैं अलजेब्रा पढ़ाऊंगा तो कम से कम मुझे दो ढाई महीने लग जाएंगे अलजेब्रा कवर कराने में। ज्योमेट्री मेंसुरेशन कराने में मुझे एक महीना लग जाएगा, ठीक है। पेंसिल कराने में मुझे पंद्रह से बीस दिन लग जाएंगे। तो इतना टाइम हमें भी चाहिए, अलजेब्रा में कम से कम ढाई महीने लगेंगे, ठीक है। तो ये सिलेबस कंप्लीट करने में इतना टाइम लगेगा, ठीक है। LRDI के मतलब आपको यार जब तक आप क्लास में 500-600 सेट सॉल्व ना करो तब तक कहाँ मजा आ रहा है, खुद सोचो ना, ठीक है, तब तक कहाँ मजा आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। So these are the things. And ऐसे ही मतलब वर्ब VARC आप कर रहे हो, आपको क्लासेस में अगर 300-400 आरसीज करा दी जाए तो मजा आएगा ना फिर आपको, मतलब एग्जाम में तो चार ही आ रहे हैं, लेकिन आप क्लासेस में 300-400 आरसीज करके जा रखे हो तो नेक्स्ट लेवल फील है। इतने सारे वीए के क्वेश्चंस आप करके जा रखे हो, para jumble, para summary, para completion के, तो डेफिनेटली आपको फील आएगी ना। तो this is the complete strategy जो आपको फॉलो करनी चाहिए, इसको सबको लिख लेना। अगर आपकी पहले से कोई स्ट्रैटेजी थी, आपको लगता है कि उसमें मैंने कोई डिफरेंट पॉइंट ऐड करे तो उनको ऐड कर लेना, और बाकायदा आपको ये चीज फॉलो करनी चाहिए, ठीक है। अब बात आती है सर, अगर हम ये चीज सब चीजें आप अगर आप हमारी टीम MBA Pathshala के साथ फॉलो करना चाहते हो ना, बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। परफेक्ट टाइम है, स्पेशली मैंने बोला भी है जो बच्चे वर्किंग है या जो बच्चे मतलब आ, अपने कॉलेज के थर्ड ईयर में है, ठीक है, चार साल का ग्रेजुएशन है थर्ड ईयर में है, या तीन साल का ग्रेजुएशन है तो सेकंड ईयर में है, या कहीं वर्किंग प्रोफेशनल है, तो उन लोगों के बिल्कुल परफेक्ट टाइम है इस टाइम से प्रिपरेशन स्टार्ट करने का। आप ये पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग के साथ हमारे साथ भी एग्जीक्यूट कर सकते हो इन सब चीजों को। जो हमारा CAT 2025 का फर्स्ट बैच है, ठीक है, we have successfully completed our four batches plus one crash course batch of CAT 2024, ठीक है, and this is our second year guys, ठीक है। तो जो हमारा CAT 25 का फर्स्ट बैच आ रहा है वो सेवेंथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। इस बैच के जो मेन की पॉइंट हाईलाइट मैं करूं तो मैंने यहाँ पे कुछ लिखे हुए भी हैं, ठीक है। You will get more than 800 hours of live classes. अगर आपकी लाइव क्लास मिस हो जाती है तो आपको रिकॉर्डिंग्स मिलेंगी मिलेंगी, आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा फिजिकल फॉर्मेट में भी और डिजिटल फॉर्मेट में भी, ठीक है। 25 फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे आपको CAT के विद वीडियो सॉल्यूशंस। अगर मैं यहां की बात करूं, 150 प्लस टॉपिक टेस्ट मिलेंगे आपको QUANT के, LRDI के, VARC के, डेढ़ सौ से ज्यादा टॉपिक टेस्ट होंगे, उसमें QUANT के भी होंगे, LRDI के भी होंगे, VARC के भी होंगे। वन टू वन मेंटरशिप वाला, आप अपने मेंटोर से वन टू वन कनेक्ट कर सकते हो अगर आप MBA Pathshala किसी भी कंप्लीट बैच का पार्ट हो। डाउट सॉल्विंग सेशंस आप लोगों के होते हैं, ठीक है। टेन टेन आपको full length mock test for SNAP and MAT, जो हमारे अदर मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उनके भी आपको दस दस फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे। कंप्लीट जीडीपीआई और वैट का प्रिपरेशन भी आपको मिलेगा इसमें। इसमें एक पॉइंट और ऐड कर लेना, आपको सिर्फ 25 फुल लेंथ नहीं मिलेंगे, आपको सेक्शनल टेस्ट भी मिलेंगे, ठीक है, जो हमारे सेक्शनल टेस्ट होते हैं QUANT के, LRDI के, VARC के, ठीक है। तो you will get all these things. अब मैं मिलेगा बहुत कुछ, बट मैं यहाँ पे सारे के सारे पॉइंट्स ऐड ऑन नहीं कर सकता, ठीक है। जैसे ये जो हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है इसमें QUANT पूरा का पूरा मैं कवर कराऊंगा, ठीक है, एंड LRDI हमारे विजय सर कराएंगे, और इसमें जो VARC वाला पार्ट है हिमांशु सर कराएंगे, ठीक है। तो these are the things. कुछ कभी कभी कुछ LRDI के सेशंस मैं भी लेता हूं, आपको दिखाई दूंगा इस बैच में, ठीक है। So these are the things guys, ठीक है, जो आपको इस बैच में मिलने वाली है, ठीक है। अगेन वही चीज यहां पर लिखी है, इसका जो स्टार्टिंग डेट है वो सेवेंथ अक्टूबर से बैच स्टार्ट हो रहा है, यानी कि परसों से, ठीक है, सेवेंथ अक्टूबर 2024 से बैच स्टार्ट हो रहा है। क्लासेस कब रहेंगी मैं आपको ये भी बता देता हूं। जिसके क्लासेस का टाइमिंग रहेगा वो इवनिंग में रहेगा, ठीक है, क्योंकि अभी हमारा जो एक मेजर टाइम का पार्ट है, मतलब जो हमारा डेली शेड्यूल का पार्ट है, वो CAT 2024 वाले बच्चों के साथ हम कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है, ठीक है। तो टिल CAT 2024 आप ये मान के चलो नवंबर एंड तक, नवंबर एंड तक आपके अभी इसमें वन सेशन पर डे होगा, मतलब वीक में आपके फाइव टू सिक्स क्लासेस होंगी नवंबर एंड तक। नवंबर एंड तक इसकी में आपकी वीक में फाइव टू सिक्स क्लासेस होंगी नवंबर एंड तक, ठीक है, मतलब नेक्स्ट फिफ्टी डेज तक। उसके बाद दिसंबर से फिर आप लोगों के दिसंबर फर्स्ट वीक से, दिसंबर फर्स्ट वीक से जो आपकी इसमें क्लासेस होंगी वो टेन टू ट्वेल्व सेशंस रहेंगे पर वीक, टेन टू ट्वेल्व क्लासेस होंगी आपकी पर वीक। ये बात समझ में आने लग रही है आप लोगों को? टेन टू ट्वेल्व क्लासेस होंगी आपकी पर वीक, कब से?
दिसंबर से, ठीक है। मतलब कैट के बाद तो हम लोग भी फ्री है ना, CAT 24 के बाद तो हम यहाँ पे अपनी क्लासेस की थोड़ी फ्रीक्वेंसी बढ़ा देंगे। और क्लासेस का जो टाइमिंग है वो रहेगा 7 पीएम पे और 9 पीएम पे, ये दो टाइमिंग्स हमारे रहेंगे ताकि कॉलेज वाला बच्चा, वर्किंग प्रोफेशनल वाला बच्चा क्लासेस को आराम से नाइट में, इवनिंग में अटेंड कर सके। क्लास जब खत्म हो जाती है तो आधे एक घंटे बाद उस क्लास की रिकॉर्डिंग भी आपको मिल जाती है, ठीक है। So basically these are the things जो आपको मिलने वाली हैं। ये पूरा बैच है। अगर आपको लग रहा है नहीं यार पूरा बैच मैंने और कहीं ज्वाइन किया हुआ है, मुझे तो खाली सर आपसे QUANT पढ़ना है, Udit Sir से QUANT पढ़ना है, तो आप खाली मेरा बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। CAT 25 के सभी बैचेस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा। हो सकता है आपके और भी डाउट्स हो, ठीक है, तो आप लोग अपने डाउट्स पूछने के लिए इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। और बाकी आप लोग हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हो, जो मैंने आपको नंबर्स यहाँ पर शो करे थे। These are our team contact number. In contact numbers पे कॉल करके आप हमारी टीम से अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली ये एक डिटेल्ड स्ट्रैटेजी है। मेरा मानना ये है अगर आप सीरियसली कैट क्रैक करना चाहते हो 24 एंड आप कहीं पर भी अभी इन्वॉल्व हो, कॉलेज स्टूडेंट हो ज्वाइन कर लो, वर्किंग प्रोफेशनल हो बैच के साथ जा सकते हो, और अगर कुछ भी नहीं कर रहे हो और CAT 25 प्लान कर रहे हो देने का, तो फिर तो क्या ही सोचना है यार, ठीक है। हो सकता है मैंने सारे पॉइंट्स क्लियर करे कि क्या सिलेबस है, क्या एलिजिबिलिटी है, ये सारी चीजें मैंने इसमें कवर करी हैं, ठीक है। पूरी वीडियो किसी ने ध्यान से सुनी है तो उसको सब चीजें समझ में आ भी गई होंगी, क्या क्या सिलेबस वाला पार्ट है, कैसे कैसे हम इन चीजों को मेरे हिसाब से आपको कवर करना चाहिए ताकि आप सही टाइम पे सही चीजें गेन कर पाओ, ठीक है। चलिए गाइस, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, bye guys, have a nice day, bye.